बिहार में कोरोणा संक्रमित मरीजों की संख्यां दीनो दीन बढ़ती जा रही है इसी क्रम्य गया से एक ऐसी खबर निकल कर सामने आई है जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग नियमों की धजियां उडाते एक डिप्टी मेयर दिख रहे हैं बता दें कि डिप्टी मेयर मोहन अकोरी ओंकारनाथ श्रिवास्तव और मोहन श्रिवास्तव की कोरोणा रिपोर्ट निगेटिव आने के बाद वे मंगलवार को बोध गया ऐसोलेशन सेंटर से चुट्टी मिलने के बाद बाहर निकले आप भी जरा देखिए कि कोरोणा पिडिक्त मरीज का स्वागत कैसे किया जा रहा है ऐसोलेशन सेंटर से मुक्त होने के बाद तो देखा आपने आप भी सोच में जरूर पर गये होंगे कि मेर सहाव का यहां इस तरह से जश्ट क्यों मनाया जा रहा है और क्या अगर ऐसा जश्ट मनाया जा रहा है तो क्या ऐसा होना चाहिए बता दे कि सेंटर से छूटने के बाद इनका स्वागत कई अस्थानों पर पारशदों और इनके चाहने वालों ने जम कर ढोल ताशे के साथ किया हलाकि इसके बीच वे होम कॉरंटाइन के नियम और सामाजिक दूरी का तनिक भी ख्याल नहीं रखा और सब भूल गए और समर्थकों से खुल कर मिले कई से हाथ तक मिलाए कई से गले तक मिलाए डिप्टी मेयर और इनके समर्थकों के बीच सोशल डिस्टेंसिंग यानि सामाजिक दूरी पूरी तरह से दम तोड़ता हुआ दिखा वहीं इस मामले को सदर एस्डियो इंद्रवीर कुमार्ड ने गंभीरता से लिया है सदर एस्डिप्यो ने बताया कि इस तरह की जानकारी नहीं मिली है अगर मिलती है तो इसके फूटेज को खंगाला जाएगा यदि सोशल डिस्टेंसिंग तोड़ने की बात सामने आती है और होम कॉरंटाइन के नियम का पालन नहीं किया गया होगा तो मामले को बहुत ही सिरियस तरीके से देखा जाएगा उन्होंने कहा कि केंद सरकार की गैडलाइन्स के मताबिक प्रकरिया को पूरा नहीं किया जाने पर कारवाई भी की जा सकती है